स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर और हम mcqs question कर रहे हैं मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट के लिए BMLT, DMLT, MLT, BSc MLT। तो आ, अभी तक हम 110 तक कर चुके हैं, मतलब 110 क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। और आपको बुक्स वगैरह की रिक्वायरमेंट अगर है तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन पे जाएंगे, इसी video के लिंक आपको मिल जाएंगे और आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। आप बुक्स देख सकते हैं कौन-कौन से हैं BMLT, DMLT या फिर mcqs के लिए, तो आप मंगवा सकते हैं। आ, और उसके अलावा आप मेरे को इंस्टाग्राम पर भी फॉलो ज़रूर करके रखिए, वहाँ पर मैं अपडेट देते रहता हूँ। चलिए आज के क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला चीज़ है, यहाँ पर दिया हुआ है which of the following is not test under liver function test. ठीक है, तो आप लोगों ने पढ़ा होगा biochemistry में लिवर फंक्शन टेस्ट और किडनी फंक्शन टेस्ट। ठीक है, तो उसमें पूरा प्रोफाइल जो हम बनाते हैं उसके अंतर्गत कौन-कौन से टेस्ट आते हैं वो सारी चीज़ों के बारे में आपको पता होगा। तो यहाँ पर एक ही है जो आपको अलग दिखाई दे रहा होगा। ऑप्शन की बात पहले कर लेते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है सीरम बिलीरुबिन, टोटल प्रोटीन, उसके बाद एल्बुमिन ग्लोब्यूलिन का रेशो, उसके बाद सीरम क्रिएटिनिन। ठीक है, तो सबसे अलग जो आपको यहाँ पर डी वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा सीरम क्रिएटिनिन। तो सीरम क्रिएटिनिन आपका ये किडनी फंक्शन टेस्ट में आ जाता है। ठीक है, इसको शॉर्ट में आप के एफ टी भी बोलते हैं, कुछ लोग आर एफ टी भी बोलते हैं। ठीक है, रीनल फंक्शन टेस्ट या फिर किडनी फंक्शन टेस्ट। तो इसके साथ साथ और कौन कौन सी चीज़ आ जाते हैं सीरम क्रिएटिनिन के साथ, आप यूरिया का भी टेस्ट करते हैं। ठीक है, और उसके अलावा यूरिक एसिड का टेस्ट भी करते हैं। ठीक, तो ये आपका केवल अलग ऑप्शन है जो कि डी वाला है, तो आपके लिवर फंक्शन टेस्ट में ये नहीं आएगा। और सवाल भी यही पूछा था कि इनमें से कौन सा टेस्ट है जो लिवर फंक्शन टेस्ट में नहीं आता है, तो आपका डी वाला ऑप्शन है जो कि आपके लिवर फंक्शन टेस्ट में नहीं आता, तो करेक्ट ऑप्शन आपका डी वाला हो जाएगा। बाकी सारे जैसे कि सीरम बिलीरुबिन है, ये आपके लिवर फंक्शन टेस्ट है जिसमें कि आप टोटल, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, ठीक है, ये बिलीरुबिन आप परफॉर्म करते हैं। इसके अलावा क्या क्या परफॉर्म करते हैं लिवर फंक्शन में, एस जी ओ टी, ठीक है, उस और एस जी पी टी। इसके अलावा आप क्या करते हैं, सीरम एल्कलाइन फॉस्फेटेज, ठीक है, और इसके अलावा जो आपका टोटल प्रोटीन है, टोटल प्रोटीन में आपके एल्बुमिन ग्लोबुलिन भी आ जाता है और एल्बुमिन ग्लोबुलिन का रेशो भी आ जाता है। ठीक है, तो ये सारे टेस्ट आते हैं। इनकी नॉर्मल वैल्यू याद कर लेना, आपका होमवर्क है, होमवर्क मैं आपको देते रहता हूँ जब भी पढ़ाता हूँ। तो होमवर्क ये है कि इनकी सबकी नॉर्मल रेंज आपको याद करना है। अगर आपको आंसर पता है तो आप कमेंट्स भी कर सकते हैं, जो भी क्वेश्चन आता है उसका आंसर अगर आपको मालूम है नीचे आप कमेंट्स करते जाइए। और इसके अलावा नॉर्मल रेंज आप अगर बाद में video देखते हैं तो आप मेरे को नॉर्मल रेंज कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको पता है ये सारे लिवर फंक्शन टेस्ट और किडनी फंक्शन टेस्ट के, इससे आपको भी बेनिफिट मिलेगा, आपको याद हो जाएगा। नहीं है याद तो याद ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर 112 नंबर का दिया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Nissl's granules are found in cytoplasm of, किसके साइटोप्लाज्म में निजल्स ग्रेन्यूल्स आपको देखने को मिलता है? तो ये आप लोग इलेवन ट्वेल्थ शायद टेंथ में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा, टेंथ में भी सिस्टम दिया हुआ है, हम लोगों ने भी उसी टाइम समय पढ़ा था। तो ये आपको अलग अलग ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहला नेफ्रॉन है, तो ये कैसे किडनी से रिलेटेड है, ठीक है। उसके बाद रेड ब्लड सेल्स, ये ब्लड से रिलेटेड है। उसके बाद न्यूरॉन दिया हुआ है, ये ब्रेन से रिलेटेड है। और आपको हेपेटोसाइट, ठीक है, हेपेटिक शब्द दिया हुआ है, मतलब ये लिवर से संबंधित है, ठीक है। तो नेफ्रॉन के बारे में आप लोगों ने डिटेल में पढ़ लिया होगा, नेफ्रॉन में कौन कौन से स्ट्रक्चर होते हैं, सबसे पहला चीज़। तो आंसर आप लोग कमेंट्स कर दीजिए इसका। तो पहली चीज़ हम आंसर का डिस्कशन कर लेते हैं, बाकी ऑप्शन हम बाद में देखेंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन से बहुत सारे क्वेश्चन हम बना करके देखते हैं, आपको एक्सप्लेन करके देते हैं ताकि आपको क्लियर समझ में आ सके और उनसे बहुत सारे क्वेश्चन भी बन सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर पहला क्वेश्चन हमने लिया था, तो इसमें आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन हमने क्लियर कर ली, जैसे सीरम क्रिएटिनिन, तो ये आपके रीनल फंक्शन टेस्ट में आते हैं। तो रीनल फंक्शन टेस्ट में और कौन कौन से आते हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं जो हम कवर करते हैं ताकि आपको आसानी हो जाए, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का आप आंसर हमें बता दीजिए। इसके अलावा हम आंसर पर चलते हैं डायरेक्ट। तो आंसर इस आंसर जो है इसका न्यूरॉन हो जाएगा। अब न्यूरॉन का स्ट्रक्चर आप जब बनाते हैं तो यहाँ पर जैसे कि अब अगर मैं रफ डायग्राम इस तरीके से बना करके दूँ, आप लोगों ने बनाया होगा, ठीक है। तो ज़्यादा मैं अच्छे से डायग्राम नहीं बनाऊंगा इसमें क्योंकि बनता नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ डायग्राम आप लोगों ने बनाया होगा, ठीक है। तो आप लोगों ने अलग अलग स्ट्रक्चर देखने को मिले होंगे। तो इनको जो है हम डेंड्रॉइड्स बोलते हैं, सबसे ऊपर जो होता है इनको डेंड्रॉइड्स बोलते हैं, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर सेंट्रल में आपको न्यूक्लियस देखने को मिलता है। इसके अलावा इस तरीके से डॉट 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 ये पूरे साइटोप्लाज्म में आपको नीजल्स ग्रेन्यूल्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। इसी को बोलते हैं नीजल्स ग्रेन्यूल्स। इसके अलावा नीचे आएंगे, ये पूरा जो है आपका सेल बॉडी कहलाता है, ये हमने दसवीं बारहवीं में पढ़ा था, ठीक है। इसके अलावा आपको यहाँ पर नोड ऑफ रेनेवर देखने को मिलेगा इधर पर, और इसके अलावा इसको एक्सॉन बोलते हैं, ठीक है। ये जो जा रहा है इसको एक्सॉन बोलते हैं, ठीक है। एक्सॉन माइलिन सीथ, ठीक है, ये माइलिन सीथ है। और ये जो आपको नीचे दिखाई दे रहे होंगे ये एक्सॉन है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको डायग्राम कुछ देखने को मिल जाता है। और ये आप न्यूरॉन्स का अच्छे से आप पढ़ लीजिएगा, बाकी भी एनाटॉमिकल इम्पोर्टेंट हैं बहुत सारी चीज़ें, तो उनको भी आप पढ़ लीजिए। तो आपका करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर न्यूरॉन हो जाएगा। नेफ्रॉन के बारे में ज़्यादा कुछ बात करने का नहीं है। नेफ्रॉन का भी डायग्राम आप लोगों ने बनाया होगा इस तरीके से, ठीक है, कुछ इस तरीके से आप लोगों ने बनाया होगा। और ये आपके यहाँ से ओपन होकर के इस तरीके से जाता है, ठीक है, और यहाँ पर लूप ऑफ हेनले बनता है इस तरीके से, और यहाँ पर कलेक्टिंग डक्ट आता है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर दो एफरेंट और ईफ्रेंट और एफरेंट आर्ट्रियोल आपको देखने को मिल जाता है। और उसके बाद ये लूप ऑफ हेनले बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी हम लोगों ने दसवीं में पढ़ा था, बारहवीं में पढ़ा था, वो याद है। तो इस तरीके से आपको नेफ्रॉन का डायग्राम कुछ देखने को मिल जाता है। इसके अलावा रेड ब्लड सेल्स आप लोग अच्छे से पढ़े होंगे, ब्लड के लेक्चर में हमने समझाया है, ठीक है। इसके अलावा हेपेटोसाइट ये लिवर से संबंधित है। तो इस तरीके से करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा कौन सा, न्यूरॉन इसमें। चलिए आगे बढ़ते हैं। वन वन थ्री यहाँ पर देखने को मिलता है, darting motility is shown by. तो ये डार्टिंग मोटिलिटी जो है आपको कहाँ पर दिखाई देता है, ये सवाल पूछा गया है। तो ये आपका Microbiology का सवाल है। अब डार्टिंग मोटिलिटी को जो है यहाँ पर दूसरा नाम इसको बोला जाता है शूटिंग स्टार, ठीक है, मोटिलिटी, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिएगा, इसका दूसरा नाम है, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो कुछ जो नेगेटिव बैक्टीरिया हैं, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, उसमें आपको देखने को मिल जाते हैं। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन है आप बता दीजिए अगर आपको पता है तो, हम बाकी आंसर आपको बता देते हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन आपका विब्रियो कोलेरा है, ठीक है। और कैम्पाइलोबैक्टर में भी देखने को मिल जाता है। तो ये विब्रियो कोलेरा आपको स्ट्रक्चर आपको दिखाई देता है शॉर्ट कोमा शेप का, ठीक है, इस तरीके से। तो ये इंपॉर्टेंट है विब्रियो कोलेरा। तो ये आपका डार्टिंग मोटिलिटी इसमें आपको देखने को मिल जाता है। अब बाकी जो ऑप्शन दिए हुए हैं स्टेफाइलोकोकस, ठीक, ये ग्राम पॉजिटिव कोकाई है जो कि नॉन मोटाइल होता है, ग्रेप लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल जाता है। ये इकोलाई है, ग्राम नेगेटिव बेसिलाई। और आपको न्यूमोकोकाई जो डी वाला ऑप्शन है, ठीक है, न्यूमोकोकस देखने को मिल रहा होगा, ये ग्राम पॉजिटिव है और ये भी नॉन मोटाइल होता है, नॉन स्पोरिंग होता है, ठीक है। बाकी हम एक एक बैक्टीरिया के बारे में डिटेल में बा, बहुत बार बार आप लोगों को एक्सप्लेन कर चुके हैं, समझा भी चुके हैं, तो आपको ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। सभी के बारे में आपको पूरे बैक्टीरिया आपको अच्छे से पढ़ना है, सारे इंपॉर्टेंट है, कहीं से भी कोई सा भी क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। बार बार मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा, हर video में मैं बताते जाता हूँ और एक ना एक Microbiology का क्वेश्चन आता ही है, ठीक है। तो इसमें आपको देखने को मिलता होगा एग्जाम्पल, अगला question example of sorry for a transport medium. इसमें से आपको ट्रांसपोर्ट मीडियम पूछा है, Microbiology का क्वेश्चन है ये भी। तो ट्रांसपोर्ट मीडियम इनमें से कौन सा है, तो आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, सारे के सारे शॉर्ट फॉर्म दिए हुए हैं, फुल फॉर्म नहीं है। अब शॉर्ट फॉर्म के साथ दिक्कत ये हो जाता है कि भाई उसका फुल फॉर्म भी आपको मालूम होना चाहिए, तभी आप आंसर कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर टी सी बी एस दिया हुआ है, जो कि आपका अगर हम फुल फॉर्म बताएं इसका, थायोसल्फेट साइट्रेट बाइल साल्ट, ठीक है, सुक्रोज अगार, तो ये सेलेक्टिव मीडिया है आपका, ठीक है। इसके अलावा अगला यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा वी आर मीडियम। अगर किसी को ऑप्शन का सॉरी आंसर अगर पता है तो आंसर आप कर सकते हैं, बाकी मैं फुल फॉर्म आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो वी आर का फुल फॉर्म होता है वेंकट रमन रमा कृष्ण, ठीक है। और ये आपके जो वी आर मीडियम होता है वेंकट रमन, ठीक है, तो ये आपके यूज होते हैं ट्रांसपोर्ट फीसेस सस्पेक्टेड कोलेरा, ठीक है। तो आपका करेक्ट ऑप्शन इसमें हो जाएगा कौन सा, जो आपका वन वन फोर क्वेश्चन दिया हुआ है, इसका आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, बी वाला, ठीक है, वी आर मीडियम. तो वी आर मीडियम जो है इसका करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा। अब अगला जो सी वाला ऑप्शन दिया हुआ है बी एच आई, तो इसका अगर हम फुल फॉर्म बताएं आपको तो इसका फुल फॉर्म होता है ब्रेन हार्ट इन्फ्यूजन, ठीक। इसके अलावा जो डी वाला लास्ट ऑप्शन दिया हुआ है ये आपका एम एच ए, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म आप अगर पता नहीं है आप लोगों को तो ये आप लिख लीजिए, नोट कर लीजिए ताकि आपको याद हो जाए, ठीक है। एंटीबायोटिक ससेप्टिबिलिटी टेस्ट के लिए ये इस्तेमाल किया जाता है, ठीक, म्यूलर हिंटन आगार। चलिए अब करेक्ट ऑप्शन इसका पता चल गया, बाकी आप फुल फॉर्म भी इसका याद रखिएगा ताकि आपको दिक्कत ना हो। आज का लास्ट सवाल one one five, the mid layer of meninges, ठीक है। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और बहुत आसान क्वेश्चन भी है, आप आसानी से बता सकते हैं। और ये भी आप लोग दसवीं बारहवीं में पढ़े हुए हैं। आपको मेनिंजस का मिड लेयर पूछ रहा है, तो मेनिंजस जो होता है आपके थ्री लेयर मेम्ब्रेन, ठीक है, जो कि आपके ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट करता है। उसमें तीन लेयर आपको देखने को मिलता है। कौन-कौन से होते हैं? ड्यूरा मैटर सबसे ऊपर का, एरेक्नॉइड बीच का, ठीक है, उसके बाद पाया मैटर, करेक्ट, यही तीन लेयर हैं। तो आपको बीच का लेयर पूछा है तो बीच का लेयर आपका कौन सा हो जाएगा? एरेक्नॉइड लेयर। कहाँ पर है ये option? Arachnoid layer, C number, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा? सी नंबर हो जाएगा, ठीक। और एक ही अलग ऑप्शन दिया है जो कि पेरिटोनियम है, तो ये पेरिटोनियल फ्लूइड आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो ये आपका करेक्ट ऑप्शन नहीं होगा। तो कन्फ्यूजन अगर होता तो पाया मैटर से होता या फिर एरेक्नॉइड से या ड्यूरा मैटर से। बाकी जिनको याद है उनको तो कन्फ्यूजन की कोई बात ही नहीं है, आसानी से आप बता सकते थे आंसर। ठीक है, तो इस तरीके से आज के हमारे ये क्वेश्चन ख़त्म होते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए पहली बार विजिट कर रहे हैं तो, और कोई सवाल है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, और मेरे को वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है, और बाकी इंस्टाग्राम पे फॉलो ज़रूर कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much.